नमस्कार दोस्तों रोजाना राजशी उपल दखने के लिए चैनल को शब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राजसी से जूड़ी सभी जानकारियां शब्से पहले आप तक पहुंशके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उद्दम शुखों का लाव लिशके तो आई दोस्तों से के शाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 अगस्त 2001 के आपकी राजशी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश्मी बर्तिडे है या भी रेनवर्शुरी है आप उस शब्से के शाथ बात करते हैं यश्मे गराओं के सधी केशियों की क्या क्या योग बनेंगे और इन शब्से का शराप की राजशी पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर यश्मे आपको शावतने नहोगा और आकिर कौन-कौन शेकारी आपके लिए भाग शाल होगे यश्मे आपका लब लाइप, स्वास्त के रियर और धनके सिदी केशिरेंगी साथे दोस्तों वीडियो के मद में आप शबी के लिए बहुत अच्छे विचार दे गए है जिने आप जरूर देखेगा, आपको काफी अच्छा लेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इस दिन रभी बार का दिन रहेगा शुकुल पज़ की सब्च में तिधी रहेगी और भी शाखा नाम करेज़ दिन अच्छत रहेगा दोस्तों इस दिन योग की बात करें तो दोस्तों इस दिन शुकुल नाम का योग शुबा के आट बचकर 31 मिट रहेगा शुकुल परांती ब्रह्म नाम का योग प्रारम हो जाएंगे मैं दोस्तों इस दिन रहुकल की शुकुल की बात करें अर्थात अशुब शुब की यह शुमें आपको इभी शुब और महत्मुन कारें को बिल्कुल ना करें तो दोस्तों इस शुमही रहेगा शाम के 5 बचकर 19 मिट से लेकर शाम के 6 बचकर 5 मिट तक और दोस्तों चनमाई दिन तुला राश के उप्रांत ब्रिश्चिक राशी में कोसर कर जाएंगे जबाद में जिद करता है तब क्रोध जम लेता है क्रोध से आहंकार पेदा होता है आहंकार से इर्शिया उत्पन होती है इर्शिया हिंसा को बढ़ावा देती है इसलिए नो जिद करें नो क्रोध पैदा करें दोस्तों नो तेरी शान कम होती नो तेरा रुत्पा घट जाता जो गुष्चे में कहा वही हंसकर कहा होता यह सही है कि इंसान को गुष्चा नहीं करना चाहिए पर जो इंसान अधिक गुष्चा करते हैं प्यार भी उतना ही अधिक करते हैं क्योंकि लाल रंग खत्रे का निशाने और प्यार की यह निशाने भी जो मनुष्य अपने क्रोध को जल्दी को शाबिता होता है बंढ से बुद्धी वएग्र होती है तब तब तरकन नष्ट हो जाता है तक जब नष्ट और अधकी का जो पतन हो तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राश्युफल की देनी राश्युफल दोस्तों यश्व में शंति दायक वह फिर धन दायक चल रहा है घर में उचित वह इस्ता पनाय रखने की कोशिश भी कामयाब रहेंगी विद्यार्द्यों को भी यश्व में उच अध्यान व कारियों को अस्तिगीद रखें दोस्तों क्योंकि इन में समय वैर्थ होने की अलावा कुछ नहीं आपको हाचिल होगा दोस्तों घर के किसी नजीदी की सदिस्के पैवाय की जीवन में अलगाव जिसी इस्तिती उत्वपन होने से घर में जो है थोड़ा शक्तराव भरा वा की कोज़िश करें केवेल विचार करके आप खुद को तकलिफ दे रहे हैं दोस्तों कुछ बातों में पिचार व्यद करना भी आपके लिए अत्यत आउश्व होगा किसी भी परकार के तनाव का अपनी नीद पर अशर ना होने दे यह आपके लिए बहतर होंगी इसको प्रा काम सुचारू रुप से संपन होते जाएंगे घर का माहौल भी यह से मनुशासित रहेगा किसी समाजिक धार्मिक शमारों में जाने से लोग के शाथ मेल मिला भी आपका बढ़ेगा इसको प्रांदी दोस्तों यह में किसी-किसी समय आपका मन में चोटी-चोटी बातों के लेकर विचलित रह सकता है प्रतुदॉस्तों यह तर्फिती पर निनतर रखना भी आपके अत्यावंश होगा तो अदोस्तों यह समय आपके लिए बता दे कि आपके विचारों के श्मित दायरे से बाहर निकालकर आप अपनी सोच को पढ़ाने की कोशिश करेंगे दोस्तों और से मिले सुजाव को जो है समय दे की कोशिश भी करेंगे और दोस्तों ये जो समय आपके लिए आप अधिक सरदीक व्यक्तिके परिचिये में आने के वैज़रह से नई बातों को भी शेकना आपके लिए यश्मे आसान होगा इसको प्रान दोस्तों यश्में आपके लिए शुमें होंगे दोस्तों आपको बदा दे कि कलात्मक्त था रुची पूर्ण कारियों में विश्य समय वहतित होगा और दोस्तों आप अपने आपको बहुत दी उर्चावान यश्में महसुश करेंगे किसी पारिवरिक शंद्स के बिवा में अपरी बिवा से सम्दित रिस्ता आ सकता है बिदे से संपर्क शुत्रों से अच्छी इनकाम होने की सम्हाणा बन रही है इसको प्राहत दोस्तों यशुमें कुछ काम बनते मनते बीच में भी रूख सकते हैं इनकी वज़े से आपकी ही एकर्टा में कमी होना चाहिए दोस्तों यशुमें खर्चों की प्रत्ती कंचुशी करना भी परिवार के लिए दिक्कते उत्पन कर सकता है अपनी भावनों पर यशुमें आप कामो रखे ये आपके लिए बैतर होंगे इसको प्राहत दोस्तों यश्मे आपके लिए सुम्योंगे आपको बता दे कि आपके अंदर काफी बेचेनी बढ़ रही है लेकिन दोस्तो इन बेचेनी को अभी आपको विक्त नहीं करना चाहिए फिलाल दोस्तों आपको इस्तिती केवल देख रहे हैं और लोग के बारे में अधिक्स जनकारी प्राप्त करने की कोसिस कर रहे हैं दोस्तों आपकी विचार और जिजनाओं को दूसरे के दोरा नह समझ पाना फिलाल आपके लिए उप्यूगत होगा इसको प्राहत दोस्तों यश्में आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि यश्में आपकी परिशानियों में नई देकी रिस्तिदारों का शयोग आपके लिए मनोबल को बना कर रखेगा दोस्तों जिनकी वज़शे आपको तुनाप्शे काफी हद तक राहत मिलेगी आपकी कामों में बिगन डाल सकते हैं, यशी लोगों के साथ कोई भी शंपरक ना रखे, फिजल कर्ची से भी यश्मी आपको बचना जरूरी है, दोस्तों परिवारिक जनों पर बहुत अधिक अनुशासन बना कर रखना उन्हें परिशान कर सकता है, दोस्तों उन्हें भी य प्रत्न कर सकते हैं, और उसी के लिए प्रत्न आपके दोबरा किये जाएंगे, दोस्तों आपको आगे बढ़ने के लिए जो भी शयोग की अवश्रक्ता होंगी, वह आपको यश्मी मिलने वाला है, इसको ब्राद दोस्तों यश्मी खुद के अंदर बदलाव लाने के वज इशाय के लिए समय होंगे, वह इशाय का स्तल पर शांती पुन माहल बना रहेगा, प्रन्तु अपने काम की क्वैलेटी की और अधिक आपको ध्यान देना चाहिए, इन्हें बहतर बनाना चाहिए, दोस्तों यश्मी किसी ओडर के निरस्त होने की अश्रका भी बन रही है, नोकरी पेशा इस तरी वर्ग को विश्येस रूप से कोई ऑथरिटी यश्मी मिल सकती है, इसको प्रांदोस्तों यश्मी, आपके केरेट के लिए जो समय होंगे, दोस्तों आपको बता दे कि मीडिया, आर्ट, कम्प्यूटर, आदिसे समधित हुआ इशाय में यश्मी ला जोड़े बिजनस सफल रहेंगे, कोई पार्टर्शिप करने की अगर सोच रहे है, तो दोस्तों उसे तूरंद केरेट करें, इसमें सफलता मिलने के पूरे योग बन रहे है, दोस्तों नोकरी पेशा हिस्तरियों के लिए कुछ महत्मन उपलदियां भी यश्मी बन रहे है, इसको प्रांद दोस्तों यश्मी आपके केरेट के लिए जो समय होंगे, आपके वयवशाय के लिए जो समय होंगे, दोस्तों आपको बता दे कि वयवशाय में बहुत अधिक यश्मी वयस्ता बनी रहेगी, प्रन्तु आपकी मेहनत के पेड़ां भी यश्मी बहुत उचित और उत्तम प्राप्त होंगे दोस्तों दिन के दुसरे पक्ष में वाईपार समधी दिकतें भी आशकती हैं हलांकि दोस्तों आप जो अपनी सुजबुज दौरा उन्हें हल भी करने में यह समय सक्षम रहेंगे इसको ब्राद दोस्तों यह शमेंगर आपकी लब लाईप के लिए समय होगे दोस्तों आपको बता दे कि यह शमें जीवन साथी के साथ सम्वन जो है भाउकता पूर्ण रहेंगे बिवातर सम्वन्दों की भी यह शमें उबशकते हैं परन्तों इशकार नकार्टमक अश्वर आपके पारिवरिक जवनों के या फिर पारिवरिक जीवन पर पढ़ सकता है इसको ब्राद दोस्तों यह शमें आपको बता दे आपके लब लाईप के लिए समय होगे दोस्तों दामपति जवन सुखमाई रहेगा और तथा गर परिवार का वातरण भी यह शमें स्वहर्द पूर्ण बना रहेगा इसके साथ ही दोस्तों यह शमें आपके लिए समय होगे दोस्तों यह शमें पति-पत्नी के शम्मत भी खुश्टमा रहेगे तथा परिवार के शाथ किसी धार्मिक अनुश्चंधान में जाने का उश्र भी आपको प्राप्त होचकता है इसको प्रादोस्तों यह शमें अगर आपकी स्वास्त यानि स्वहत को लिकर बात करें तो दोस्तों सहत यह शमें ठीक रहेगा प्रादोस्तों यह शमें आपको यह शमें बेचयर कर सकती है इसको आपको बचना चाहिए सिर्द दद की समस्या आपको यह शमें प्रिशान कर सकती है इसको प्रादोस्तों यह शमें आपके स्वास्त आपके सहत करें जिसमें होंगे शिर्फ वातरण से आपको अपना बचाव करना चाहिए ये आपके श्वास के लिए यश में बहतर होंगे इसके साथ ही दोस्तों गैस तता अफरा की स्तिती भी रहेगी खान पान वो अपिर दिंजरिया बहुत यदिक श्यमित रखे ये आपके श्वास के लिए यश में बहतर होंगे इसको प्राद दोस्तों यश में आपके लिए जुमें होगे गलत खान पान के वज़ेश ये पेट खराब भी होशकता है तता गैस वो अपिर ऐसी डिटी जैसी समस्या भी आपको यश में परशान कर सकती है तो दोस्तों इन सभी से बचाव करें ये आपके श्वास के लिएश में बहतर होंगे और दोस्तों ये दिन भागिशाली रंग रहेगा आपका पीला और भागिशाली अंग करेगा एक